कहते हैं किसी भी काम को सीखकर और समझकर ठीक से किया जा सकता है। सही कहा ना मैंने? इसी तरह से हरिंदर साहू आपको ठीक से समझा रहे हैं Stock Market. शुरू से जानिए क्या है Stock Market, कैसे शुरुआत करें Stock Market में, किन किन बातों का रखना है ख्याल। तो देर किस बात की है, देखिए क्या कहते हैं हरिंदर साहू इस वीडियो में।
What is trading in stock market? So guys, आज का जो टॉपिक है इसके अंदर मैं आपके लिए कवर करने वाला हूं। पहला Trading सिस्टम के बारे में बताऊंगा कि कौन सा Trading सिस्टम आपके लिए सबसे बेस्ट है जहां पे आप अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हो। साथ ही साथ आपको मैं बेसिक की Stock Market में Trading कैसे करी जाती है, जो आप बिगनर्स हो उनके लिए कैसे आप पहला स्टेप होगा वो आपसे शेयर करूंगा। इसके अलावा टाइप्स ऑफ ट्रेडर कौन कौन से होते हैं वो आपको पता होना चाहिए कि आपका किस तरीके का नेचर है, आप किस तरीके की Trading करना पसंद करोगे उसके बारे में बताऊंगा। टाइप्स ऑफ ऑर्डर के बारे में बताऊंगा कि हाँ आप जब बाइंग करते हो सेल करते हो तो क्या क्या टाइप्स होते हैं ऑर्डर करने के, ये चीज भी मैं आपको शेयर करूंगा। और last but not the least साथ में आपको मैं Trading प्रोसीजर बताऊंगा कि आपको Trading करते वक्त क्या क्या चीजों का ध्यान रखना पड़ेगा और उसका प्रोसीजर क्या है, तो वो भी आसान शब्दों से मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। So what is trading in stock market? I mean to say sir यहां पे दो वर्ड आपको ड्राइव हो रहे हैं। पहला Stock Market, दूसरा trading. Trading I mean to say in short buying and sell. कोई एक प्रोडक्ट जिसको हम बाइंग करते हैं सेल करते हैं, this is called trading, यानी कि पैसों के बदले हम कोई चीज ले रहे हैं, that is called trading. अब trading in the stock market, यानी कि ये जो Stock Market है इसको हम बोलते हैं नंबर ऑफ स्टॉक्स जहां पे लिस्टेड है, that is called stock market. यानी कि एक ऐसा market जहां पे बहुत सारे छह हजार से ज्यादा स्टॉक्स लिस्टेड है, अवेलेबल है, वो Stock Market है। सो, जैसा कि आप स्क्रीन में देख रहे होंगे BSE और दूसरी तरफ है N S E. B S E means Bombay stock exchange, N S E means national stock exchange. अब ये दो एक्सचेंज है, इन्हीं के अंदर ये सारे की सारी छह हजार से ज्यादा कंपनी लिस्टेड होती है। अब इन सबको जो कंट्रोल करता है वो कौन होता है? वो सेबी वाले होते हैं, यानी कि SEBI security exchange board of India, इनके पास पावर होता है। ये बॉडी है जो कि कंपनीज के जो रूल्स एंड रेगुलेशंस है, ट्रेडर्स के रूल्स एंड रेगुलेशंस है, इन्वेस्टर्स के रूल्स एंड रेगुलेशंस है, उनको फॉलो करती है। अगर Stock Market से रिलेटेड आपको कोई भी तकलीफ है, इन्वेस्टर को ट्रेडर को कोई तकलीफ है, तो वो सेबी के पास जा सकता है कि बॉस मुझे इस कंपनी में से ये तकलीफ है, ये तक, जो भी आपका जो है वो चीज आप बता सकते हो। तो अब मजे की बात, बाइंग एंड सेल करना Stock Market में दो exchange N S E and B S E.
अब इनमें से दो कौन सा पावरफुल है, हमें कौन सा चूज करना चाहिए? गाइस, हम लोग जो ट्रेडर है, जो इन्वेस्टर है, हम लोग यूज करते हैं NSE को, यानी कि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज को हम लोग यूज करते हैं। क्यों? उसके पीछे का रीजन, क्योंकि सर मेजॉरिटी ऑफ पीपल उसी को यूज कर रही है, जिसके कारण आपका वॉल्यूम जनरेट होता है और वॉल्यूम के कारण आप इजी हो जाता है उसको बाइंग एंड सेल करने का इमीडिएट बेसिस है। फ्रैक्शन ऑफ सेकंड के अंदर बायर भी होता है, सेलर भी होता है, तो जो ट्रेड होता है, वो जो ट्रांजैक्शन होता है, वो इजीली पॉसिबल हो पाता है। इसलिए हम लोग NSE को चूज करने वाले हैं। यहां तक आपको समझ में आया? अब अगर मैं बात करूं, ये जो बाइंग और सेलिंग है वो एक सिस्टम के माध्यम से होता है। सिस्टम मतलब कंप्यूटर, आप चाहे कंप्यूटर समझ लो या फिर एक सेटअप कह लो, तो इसको आसान शब्दों में समझ। अगर आपको याद होगा सर, दस पंद्रह साल पहले अगर आपने किसी की बात सुनी होगी तो वो क्या करता था, उसके पास कुछ डिजिटल प्लेटफॉर्म नहीं था बाइंग एंड सेल करने का, तो वो अपने ब्रोकर को फोन करके बोलता था कि एक्स वाई जेड जो कंपनी है मुझे अच्छी लग रही है बॉस, इसकी इतनी क्वांटिटी इतने शेयर्स में बाइंग कर ले, राइट। फॉर एग्जाम्पल जैसे आप देख रहे होंगे Infosys hundred shares at the rate two thousand rupees पे उसने बोला फोन करके कि बाइंग कर लो, तो कितनी क्वांटिटी आ गई आपकी, ये क्वांटिटी आ गई, राइट। अब ये बाइंग हो गए, अब आपको उसको बेचना है तो फिर आपको ब्रोकर को फोन करना है, फिर आपका टाइम कंज्यूम है, ब्रोकर उठाए ना उठाए, बहुत सारी चीजें, तो फिर ब्रोकर को फोन करके आप अपना माल एग्जिट करते हो। सपोज आपने अपना माल सपोज दो हजार रुपए में खरीदा, बाइंग किया। अब ये दो हजार से आप देख रहे हो कि स्क्रीन में कि दो हजार से अचानक से ये दो हजार एक सौ रुपए हो गया, यानी कि इक्कीस सौ रुपए का प्राइस हो गया। तो आपका पर share कितने रुपए का प्रॉफिट हुआ, हंड्रेड रुपीज का आपका पर share का प्रॉफिट आ गया। डील डन, यानी कि आपने बाइंग किया दो हजार पे और उसको प्रॉफिट बुक किया हंड्रेड रुपीज अप, यानी कि ट्वेंटी वन हंड्रेड रुपीज है। सीधे सीधे सौ रुपए का प्रॉफिट आप जेब में लिए, बहुत खुश हो गए। लेकिन मैं आपको एक ट्रिक बताता हूं, ये आपको समझना पड़ेगा जो यूनिक है stock market, why stock market, why we invest in stock market, या फिर हम Stock Market में अपना पैसा क्यों लगाएं। बहुत सिंपल सा लॉजिक है गाइस, लोअर लेवल पे बाइंग किया, ऊपर लेवल पे आपने माल बेच दिया, आपका प्रॉफिट हो गया। सपोज आपके पास कुछ शेयर्स है ही नहीं, आपके पास कुछ माल है ही नहीं, और मैं अगर बोलूं पहले आप सेल कर दो फिर लोअर लेवल पे बाइंग कर लो, तो प्रॉफिट होगा कि नहीं होगा? I mean to से दो हज़ार की चीज आपको लगता है यार आज इन्फोसिस में गड़बड़ लग रही है, तो दो हज़ार का प्राइस चल रहा है, दो हज़ार पे मैं माल बेच देता हूं, आपने माल बेच दिया बेच दिया। अब साढ़े तीन बजे तक market खुला रहता है, तो साढ़े तीन बजे तक आप उसको कवर करना पड़ेगा। अब सपोज करो उन्नीस सौ रुपए का रेट आ गया, तो आपने दो हज़ार पे माल बेचा, उन्नीस सौ रुपए पे खरीद लिया, तो डिफरेंस कितना हुआ, हंड्रेड पॉइंट्स का हुआ। तो वो हंड्रेड पॉइंट्स क्या है, आपका मुनाफा है।
अगर वो दो हज़ार से ऊपर चलेगा तो आपको लॉस पे करना पड़ेगा, राइट। यानी कि सेम डे में, इंट्राडे में आप अपनी पोजीशन को सेटल कर रहे हो, सेल करके नीचे बाइंग कर ले रहे हो, साढ़े तीन बजे से पहले आपने जीरो कर दी यानी कि माइनस हंड्रेड, और फिर नीचे प्लस हंड्रेड कर लिया तो plus minus hundred hundred zero हो गया, आपका कोई पोजीशन नहीं है। एंड में जो डिफरेंस है that is your profit and loss. ये सिर्फ और सिर्फ अवेलेबल है Stock Market की दुनिया में। अगर प्रॉपर्टी की बात करूं, आपके पास कोई जमीन है ही नहीं तो क्या आप बेच के कुछ खरीद सकते हो? नहीं ना, नहीं ना। अच्छा, आपके पास सब्जी है ही नहीं तो क्या बेच के दोबारा खरीद सकते हो? नहीं ना। तो आपको फिजिकली सब्जी रखनी पड़ेगी, उसके बाद आप उसको बेच सकते हो या खरीद सकते हो, बात की बात है। यानी कि Stock Market की दुनिया में एक तरीके से डीमटेरियलाइज्ड प्रोडक्ट्स होते हैं, यानी कि फिजिकल नहीं है, एक वर्चुअल होता है। तो वर्चुअल बेसिस पे आप कंपनीज के शेयर्स खरीदते हो और बेचते हो, या फिर बेच के आप खरीद लेते हो। ये सारा का सारा रेगुलेट कहां पे होता है? आपका किसके कंट्रोल में होता है? Security exchange board of India, यानी कि सेबी के कंट्रोल में होता है। अब मैं अगर बात करूं buying and sell stock market में करता हूं, लेकिन कहां करें? पुराने जमाने में ब्रोकर को फोन करते थे, अब लेटेस्ट जमाने में, आज के जमाने में सर डिस्काउंट ब्रोकर्स आपके market में अवेलेबल है। जैसा कि आपने नाम सुना होगा फायर्स का, नाम सुना होगा जीरोधा का, share खान का, ये तो डिस्काउंट ब्रोकर में नहीं है बट share खान का, अपस्टॉक्स का, एलाइस ब्लू, एंजल ब्रोकिंग, आपका मोतीलाल ओसवाल, बहुत सारे ब्रोकर्स हैं, राइट। तो अब चॉइस is yours कि आपको कौन सा फेवरेट है। आजकल market में इतने अच्छे अच्छे ब्रोकर्स इतनी बढ़िया बढ़िया फैसिलिटीज के साथ आए हैं, यानी कि Trading वेपन्स के साथ आए हैं कि आप इजीली क्विक एक्शन के माध्यम से ट्रेड कर सकते हो। जानना चाहते हो कि आपके लिए आज के जमाने में सबसे बेस्ट ब्रोकर कौन सा है? डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे दी है, आप चाहो हमारे साथ account ओपन कर सकते हो। इनके अंदर मैं पर्सनली ट्रेड करता हूं, खुद करता हूं। सिंपल है, आप लिंक पे क्लिक करें, अपनी डिटेल्स भर दें, चौबीस से अड़तालीस घंटे, एक से दो घंटे का आपका account ओपन हो जाएगा। बिंदास ट्रेड करिए।